विठाईयां मनाओ, खाओ खिलाओ, फोली मनाओ, आज की डिश नारियल के पीड़े यह रही सामगरी, एक कटोरी रबडी, दो कटोरी नारियल का बुरादा यानि डैसिकेटड कोकोनट, एक कप पिसी हुई चीनी यानि केस्टर शुगर, एक छोटा चमच पिसी हुई इलाइची पाउदर, दस बारा भून गुलाग जल, और दस से पंदरा किश्मिश, सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे, और उसमें यह जो रबडी हमने बनाई है, उसको हम इसमें डाल देंगे, अब इसमें हम डालेंगे यह डैसिकेटड कोकोनट, एक कटोरी और यह दूसरी कटोरी, इसमें मिक्स करेंगे यह पिसी हुई चीनी यानि कैस्टर सुगर, अब इसमें मिक्स करेंगे यह इलाइची पाउडर, और यह गुलाब जल, सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, सारी सामगरी इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है, अब आईए इसको पेड़े का शेफ दे देते हैं, हाथ में थोड़ा सा घी लगागर इसको पेड़े का शेफ देंगे, और यह उपर से एक इसमें किश्विष लगा देंगे, इस तरीके से, आप अगर छोटा बनाना चाहें पेड़ा तो छोटा भी बना सकते हैं, यह देखिए इस तरीके से, तो लीजिए हो गया तयाब नारियल के पेड़े, वैसे तो यह किसी भी सीजन में बनाए और खाए जा सकते हैं, लेकिन होली में इसका मज़ा ही कुछ और है, सिर्फ बनाईए, खाए खिलाए, लेकिन हाँ, एक बात का विशेज ध्यान रखिएगा, कि इन पेड़ों को बनाने के बाद आधे गंटे के ले फ्रीज में रख दीजेगा, जिससे कि यह सेट हो जाए और खाने लाइख हो जाए, फिर मुलाकात होगी एक नई रेसीपी के साब, तब तक लिए हैपी हो लिए कि अधर हो जाए, चर्वाम के बात को लिए और खाने लाए, बात खाने के ले एक बात करते हो.